यह आप देखोंगे, हम इसका पैट कर दिया है, तो हम इसका 360 आपको दिखा दिते हैं, यह ऐसे पैट 360 हो जाता है पूरा, आप इसको टैब की तरह भी यूज कर सकते हैं इस लैप्टोप को हेलो फ्रेंट्स, मेरा नाम है अमीत और आप देख रहे हैं, दिल्ली NCR का नंबर वन सर्विस सेंटर सूरज कम्प्यूटर्स, आज ही हमारे पास एक लैप्टोप आया है, जिसका मोडल है X360 13, प्रोब्लम की यदि हम बात करें, इसमें प्रोब्लम है, फैन का एरर आ रहा है, और ये इसलो चल रहा है, उससे पहले हम इसके बारे में बताना चाते हैं, कि ये लैप्टोप क्या इसमें हम function होते हैं, और इसका performance कैसा होता है, ये कैसी मसीन है, तो उसके बारे में हम इसके यदि बात करें, तो ये touch screen laptop होता है, ये तो आप कोई पता है, X360 हो जाता है, भी मसीन आपकी i5 में भी आती है, i7 में भी आती है, हमारे पास जो मसीन है, वो ये आप देखोंगे, i5 8 generation में है, i3 8 generation में है, ये i5 में भी आती है, i7 में भी आती है, i5 8, i3 8 generation है, 8 GB RAM है, और इसमें 512 GB SSD के साथ आया हुआ है, SSD की यदि हम बात करें, तो इसमें हमारी M.2 भी लग जाती है, SATA चाहे तो हम SATA भी इसमें SSD लगा सकते हैं, पर ये SATA के साथ नहीं आया है, इसमें M.2E आई है, और यदि हम performance की बात करें, जो SSD के साथ है, तो इसका performance, चलने की speed बगएरा बड़ी अच्छी है, 8 GB RAM है, नॉर्मल काम के लिए बढ़िया मसीन होती है, होम X360 में आप जा रहे हूँ, जो conversion laptop होता है, तो उसका HP का X360 14 laptop 13 या 14 जो भी आप कुछाए, आप खरीच सकते हो, टची स्कीन में क्या होता है, हमारा थोड़ा काम easy हो जाता है, जैसे कि आप कोई कुछ भी देख रहे हो, कुछ वह कर रहे हो, तो इसमें easy हो जाता है, हम स्कीन लेने का फाइदा है, otherwise टची स्कीन लेक्टोप लेने का कोई benefit नहीं है, थोड़ा costly भी आता है, maintenance भी जादा होती है, maintenance किस टाइप की जादा होती है, कि हमारा कोई हाथ लग जाए, कुछ ये टूट जाए, तो इसकीन टूट जाती है, तो बड़ी costly स्कीन होती है, otherwise नहीं है, तो चैनल को subscribe करें, वीडियो को like करें, और हम आपको ऐसा नया नया content आपके लिए, कि आपका क्या fire की चीज़ है, क्या नुकसान की चीज़ आपके लिए लाते रहेंगे, तो अब हम बात करते हैं, कि problem इसमें क्या आ रही है, सबसे पहले problem इसकी ये है, कि ये इसम हमारा fan का error आ जाता है, cooling fan का काम नहीं करता है, एक वो problem है, दूसरा slow का problem है, slow की problem SSD लगी हुई है, तभी भी problem आ रही है, जब SSD है, फिर भी क्यों हमारा slow चल रहा है, तो उसमें 2-3 चीज़े होती है, जैसे हमारा bad sector आ जाए, हमारा cooling system सही नहीं हो, इन चंचीजों की वज़े से भी हमारी machine slow चलती है, यदि आपके laptop में SSD नहीं है, और machine slow performance कर रही है, तो फिर आप अपने laptop में SSD लगवाई है, hard disk जो क्या हो, hard disk जो आती है, आज कल के laptop में hard disk आ रही है, वो 500 RPM में आ रही है, जिनकी data transfer speed बहुत कम होती है, और window 10 में क्या होता है, hidden file बहुत जादा होती है, जिस वज़े से हमारी machine slow चलती है, slow performance करती है, तो आप यदि आपके laptop में इस तरह की problem आ रही है, कि slow चल रही है, या कोई और problem इस type का आप face कर रहे हो, कि भाई हमारी window में problem है, तो ये window की problem नहीं है, इसमें आप कुछ नहीं कर सकते है, आपको SSD चेंज करानी होगी, SSD आप कौ SSD में आती है, और description में हमने उसका link दिया हुए, यदि आप खरीरना चाहते हैं, तो हमारे link पर क्लिक करके आप खरीद सकते हैं, बहुत अच्छे अच्छे आज कल रेट आ रहे हैं, आपको उससे खरीद सकते हैं, तो हम आपको उसमें दिखाते हैं, कि जैसा हमारा fan नहीं च HD लगाते हैं, और इसके fan की service करते हैं, फिर हम आपको लैप्टोप का performance लिखाते हैं, हमारी आप से request है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, तो चैनल को subscribe करें और video को like करें, क्योंकि इस तरह के content हम आपके लिए बनाते रहते हैं, और अगर आपके laptop में भी इस तरह का आप हमें comment करें, हम आपको पूरा support करेंगे, अब performance के लिए service के बाद हम इसमें SSD लगाते हैं, यह SSD है इसका, SSD हमने आपको बताया है, WD Best SSD होती है, यदि आपको चाहिए तो हमारे नीचे description में हमने इसका link दिया हुआ है, आप महाँ से SSD खरीद सकते हैं SSD की जो टाटा ट्रांसफरी स्पीड होती है, यदि हम उसके बारे में बात करें, तो साटा की हमारी स्पीड जो आती है, नोर्मल, अमोमन हमने देखा है कि यह 500 Mbps के स्पीड के हिसाफ से होता है, M.2 में जाते है, M.2 की स्क्रीण आपको, M.2 की स्पीड जो आती है, लिखके तो वो देखते हैं कि 5 Mbps के आसपास जीवी के आसपास होती है, पर जो हमने उज़र किया है, वो वन जीवी तक आता है, और जो हमारी Nvmv, जो top class की SSD होती है, उसमें आपकी 8 से 10 Gb पर Mbps की स् स्पीड पर बहुत फरक पड़ता है, यदि आपको लैप्टोप की इस लो वन एस से परेशान है, तो आप SSD लगवा के अपना लैप्टोप फास्ट कर सकते हैं. यह हमने SSD लगाने के बाद मसीन पैक कर दी है, अब इसमें हम OS वगेरा करेंगे, यह आप देखो में हम इसका पैक कर दिया है, तो हम इसका 360 आपको दिखा देते हैं, यह ऐसे पैक 360 हो जाता है पूरा, आप इसको टैब की तरह भी यूज कर सकते हैं इस लैप्टोप को, तो यूजर फैंडली हो जाता है यह यूज में, बस वही है, इसकी थोड़ी maintenance और care जादा हो जाती है इस लैप्टोप की, थोड़ा भी आत लगा तो यह glass वगेरा चटक जाता है, इसकीन खराब हो जाती है, और इसका cost भी थोड़ा normal से जादा होता है, इसलिए यह हम इनको बो इसकी स्क्रीन टच टच लैप्टोप यूज करने की, तो आप मत खरीदें, क्योंकि आपका लैप्टोप भी महंगाएगा, maintenance cost भी जादा होगी, resale value भी कम होगी, तो इस चीज से आप समझ सकते कि आपको लैप्टोप यह लेना चाहिए, X360 या नहीं लेना चाहिए, हमने इ इसके बारे में आपको बताया है,